सभी दर्शकों का PunjabKesari.Com में स्वागत है और मैं हूं आपके साथ खुशबू। आज 16 नवंबर 2024 दिन शनिवार है। आज के पंचांग के अनुसार आज विक्रम संवत 2081 के मार्गशीर्ष मास के कृष्ण पक्ष की प्रथमा तिथि है। आज शनिवार है और कृतिका नक्षत्र है। आज परिघ योग है और बालव करण है। आज चंद्रमा संपूर्ण दिन और रात्रि वृषभ राशि में गोचर करेंगे। आज भगवान सूर्य देव तुला राशि को छोड़कर वृश्चिक राशि में प्रवेश करेंगे। बिजनेस संबंधी यात्रा की बात करें तो आज दक्षिण या पूर्व दिशा की यात्रा से लाभ उठाया जा सकता है। यदि इन दिशाओं के अलावा किसी दूसरी दिशा की यात्रा करना आवश्यक है तो यात्रा पर निकलने से पूर्व एक चम्मच दही में शक्कर या गुड़ मिलाकर खाएं। पंचांग के बाद अब बात करते हैं आज के वास्तु टिप्स की। ग्रहों की शांति के लिए मंत्र जाप सबसे प्रभावी माने जाते हैं, इसीलिए जब कोई ग्रह पापी होकर खराब परिणाम दे रहा हो तो उसके मंत्र जाप से शांति करवानी चाहिए। जैसे शनि ग्रह पश्चिम दिशा का स्वामी है, इसलिए जब कुंडली में शनि खराब स्थानों का स्वामी हो तो ही शनि के बीज मंत्रों का जाप करना चाहिए। यदि शनि अच्छे भावों का स्वामी हो तो कभी भी शनि के मंत्र का जाप ना करें। शुभ शनि का लाभ लेने के लिए दाएं हाथ की मिडिल फिंगर में नीलम पहननी चाहिए। शनि जब अच्छा हो तो वह बिजनेस या घर की पश्चिम फेस की जमीन से लाभ देता है। अब बात करते हैं आज के राशिफल की। कौन सी राशि के लोगों के लिए आज का दिन शुभ रहेगा, कौन सी राशि वालों को आज विशेष सावधानी रखने की जरूरत है, चलिए इस पर नजर डालते हैं। मेष राशि वाले लोगों को दूसरों के मामलों में कोई हस्तक्षेप करना उचित नहीं होगा। यदि बिजनेस यात्रा करते हैं तो उससे अधिक लाभ की संभावना नहीं है। किसी मित्र या प्रियजन से आज आपकी मुलाकात हो सकती है। अपनी योग्यता के बल पर सफलता अर्जित आज आप कर पाएंगे। वृषभ राशि वाले लोगों के लिए मित्रों और परिचितों के मध्य हास परिहास का वातावरण रहेगा। विद्यार्थियों को परिश्रम के उपरांत सफलता मिलना तय है। बिजनेस यात्रा को स्थगित रखें। कार्य क्षेत्र में आपकी छवि बड़ी सफलता दिलवा सकती है। जो चीज आवश्यक है उसको प्राथमिकता दें। मिथुन राशि वाले लोग आज के दिन आप शॉर्टकट की ना सोचें और परिश्रम पर भरोसा रखें। भावुक विषयों पर आपकी रुचि बढ़ेगी। परिश्रम और दूरदर्शिता से ही कार्य संपन्न होंगे। बिजनेस यात्रा से लाभ होगा। हालांकि राशिपति के बलहीन होने से कुछ हद तक कार्यों में विलंब की आशंका भी दिखाई देती है। कर्क राशि वाले लोगों के लिए आज का दिन अच्छा कहा जाएगा, लेकिन आप अपने काम में जिम्मेदारियां बहुत बढ़ा सकते हैं। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। प्रयास करने से अच्छी सफलता मिलने के योग आज बनते दिखाई देते हैं। आज आपके लिए लक्ष्य तक पहुंच पाना शायद संभव हो जाएगा। सिंह राशि वाले लोगों को और ज्यादा प्रयासों की आवश्यकता दिखाई देती है। लोगों को सहयोग आपको आज नहीं मिल पाएगा। किसी पर अधिक आशा आज ना रखें। व्यापार में कुछ हद तक सफलता और बाकी लक्ष्य प्राप्ति की कोशिशों की कामयाब होने की संभावनाएं दिखती हैं। वाहन या अचल संपत्ति की खरीद फरोख्त की आज चर्चा हो सकती है। कन्या राशि वाले लोगों के लिए कानूनी समझौते होने की प्रबल संभावना है। लोगों की सलाह पर ध्यान दें। परिवार में सुख शांति का वातावरण बना रहेगा। शुभ समाचारों की प्राप्ति संभव है। मन में शांति और संतोष का अनुभव होगा। अचल संपत्ति आदि की चर्चा होगी। आशा के अनुरूप आज आपका समय व्यतीत होगा।
तुला राशि वाले लोगों को मित्रों और संबंधियों से निराशा हाथ लगेगी। गोचर का चंद्रमा परिवार में तनाव की स्थिति उत्पन्न करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन चिंता ना करें, समय शीघ्र ही आपके पक्ष का हो जाएगा। वैसे आज की तुलना में कल का दिन आपके लिए बेहद शुभ है। वृश्चिक राशि वाले लोगों को आज कार्यों में विफलता और निराशा मिल सकती है। आर्थिक पक्ष कमजोर रहेगा। धनागमन होने की बहुत आशा ना रखें। मित्रों और स्वजनों से मतभेद बढ़ेगा। किसी धार्मिक या सामाजिक कार्य में भागीदारी संभव है। विद्यार्थी अध्ययन को लेकर परेशान रहेंगे। धनु राशि वाले लोगों के लिए गोचर ग्रहों की गति के अनुसार आज लक्ष्य तक पहुंच पाना शायद संभव नहीं है और ज्यादा प्रयासों की आवश्यकता आज आपके लिए दिखाई देती है। वाहन या अचल संपत्ति के बारे में आज चर्चा नहीं करनी चाहिए। आज अचानक धन हानि का योग आपके लिए बन सकता है। मकर राशि वाले लोगों को आज परिश्रम का पूर्ण फल मिलने में परेशानी हो सकती है। लोगों की आपके प्रति धारणा में बदलाव देखने में आ सकता है। बुजुर्गों का आशीर्वाद आज आपको प्राप्त होगा। शुभ समाचार मिलने के आसार आपके लिए बनते दिखाई देते हैं, जिससे आत्मविश्वास में वृद्धि होगी। kumb राशि वाले लोगों के लिए उनके प्रयासों के सार्थक लाभ मिल जाने की संभावना है। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से आज का दिन बहुत अच्छा नहीं कहा जाएगा। चोट मोच का भय बना रहेगा। प्रेम प्रसंगों के रिश्तों में आपका पक्ष आज मजबूत होगा। स्वास्थ्य के प्रति कोई लापरवाही ना करें, क्योंकि वो आपके लिए ठीक नहीं होगा। मीन राशि वाले लोगों के लिए संतान पक्ष से कोई निराशा की बात निकलकर सामने आ सकती है। मित्र और संबंधियों से अर्थ लाभ और सहयोग मिल जाएगा। युवाओं को रोजगार संबंधी कोई शुभ सूचना मिल सकती है। काम में देरी से मन परेशान रहेगा। आय में बढ़ोतरी की संभावनाएं बनती दिखाई देती हैं। आज के राशिफल में बस इतना ही। अगर आपके मन में आज के राशिफल से जुड़े कोई भी सवाल जवाब है तो बेझिझक कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं और बने रहें PunjabKesari.com के साथ।